Hello friends, welcome back to my channel food and health guide. आज जो रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो बहुत ही ज्यादा healthy है और जो लोग वेट reduce कर रहे हैं वो इसको अपनी डाइट में जरूर लें, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज्यादा प्रोटीन होता है जिससे ये आपका weight reduce करने में काफी हेल्प करेगा। तो ये क्या रेसिपी है, तो चलो मैं आपको इसको शेयर करती हूँ।
सबसे पहले हम मिक्स दाल sprouts लेंगे डेढ़ cup. ये मैंने एक दिन पहले sprouts कर लिए थे, बहुत ही अच्छे sprouts आए हैं, ये देख सकते हैं आप। अब मैंने इसके अंदर तीन से चार चम्मच peanuts डाल दिए है और ये हरी मिर्ची डाल दी है एक, और ये मैंने अब adrak डाल दिया है एक inch. इसके बाद मैं इसके अंदर पाँच से छः लहसुन के पीसेस डाल दूंगी, बहुत अच्छा टेस्ट आता है इससे। और ये मैंने मीडियम साइज प्याज ले लिया है, ये भी हम डाल देंगे। अब इन सबको एक मिक्सर जार में डाल के आप इसका एक पेस्ट बना लेंगे और इसके अंदर आपको वन फोर्थ cup पानी ही डालना है, इससे ज़्यादा पानी आपको इसके अंदर नहीं डालना है। अब मैंने इसको चला लिया है और एक ये स्मूथ पेस्ट बन गया आपका, ये आप देख रहे हो। अब इसके बाद मैं इसके अंदर तीन से चार जो चम्मच है वो besan डालूंगी और ये दो से तीन चम्मच suji डालूंगी। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है आपका चीला इससे। और ये नमक डाल दिया है स्वाद के अनुसार। और इसके अंदर मैंने ज़ीरा डाल दिया है एक वन थर्ड चम्मच और ये hing डाल दिया है एक चौथाई चम्मच, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च डाल दी है और वन फोर्थ चम्मच इसके अंदर kali mirch जाएगी। और ये तीन से चार जो चम्मच है मैंने दही डाल दिया है। दही आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है क्योंकि बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है दही से आपके चीले के अंदर। और अब हम इसको फिर से इस जार के अंदर डाल के घुमा लेंगे और ये एक अच्छा पेस्ट बना लेंगे। ये देखो ऐसे आपको इस कंसिस्टेंसी का आपको ये बैटर रेडी करना है। बैटर रेडी हो चुका है हमारा। अब इसके अंदर मैंने फ्लेवर के अंदर फ्लेवर के लिए हरा धनिया मिला दिया है। छोटे-छोटे बारीक टुकड़े काट के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि ये पूरे बैटर के अंदर मिक्स हो जाए। बैटर रेडी है। चलो अब हम चीला बनाते हैं इसका। एक पैन ले लिया, उसको ग्रीस कर लिया घी के साथ और ये मैंने बैटर इसके ऊपर डाल दिया है और आप इसको अच्छे से फैला लेंगे और थोड़ा सा आप इसके ऊपर घी डाल देंगे, देसी घी। और इसके बाद हम इसको दोनों तरफ से सेकेंगे और लो फ्लेम के ऊपर आपको इसको दोनों तरफ से सेकना है। अगर आप डाइट फॉलो कर रहे हैं तो आप घी को स्किप भी कर सकते हैं। ये बहुत ही क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन हो चुका है, हमारा चीला रेडी है।
और ये जो है आपको दोनों तरफ से अच्छे से सेकना है लो फ्लेम के ऊपर। ये हमारा चीला रेडी हो चुका है। चलो सर्व करते हैं ग्रीन चटनी के साथ। ये ग्रीन चटनी मैंने नारियल और धनिया की बनाई है, बहुत टेस्टी चटनी है। और ये जो रेसिपी है बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। और आप जो अगर वेट रिड्यूस कर रहे हैं तो आपके लिए जो ये रेसिपी है बिल्कुल परफेक्ट है, क्योंकि इसके अंदर बहुत हाई प्रोटीन है। peanuts के अंदर बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है और स्प्राउट्स के अंदर बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है। तो आप इसको अपनी डाइट में ज़रूर लें। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो इसको लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करना। Thank you.